श्री कृष्ण जन्मोत्सव की तैयारियां पूरे देश में जोश के साथ मनाई जा रही हैं। खूब जमकर तैयारियां हो रही हैं। प्रभु श्री कृष्ण का जन्म बड़ी ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसको लेकर अब कानपुर में भी तैयारियां देखी जा सकती हैं। किस तरीके से कानपुर के अलग अलग मंदिरों में प्रभु श्री कृष्ण के जन्मोत्सव की तैयारियां हो रही हैं, आयोजन किए जा रहे हैं, तमाम तरीके के सांस्कृतिक कार्यक्रम भी हो रहे हैं, भक्तों की भीड़ लगातार पहुंच रही है। और व्यवस्थाओं की अगर हम बात करें तो ये कानपुर का इस्कॉन मंदिर है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, जो व्यवस्थाएं हैं, जो सुरक्षा व्यवस्था है वो चाक चौबंद कर दी गई है। पूरी तरीके से यहाँ पर जो फोर्स है वो तैनात है। पूरी छावनी में मंदिर परिसर को तब्दील कर दिया गया है, क्योंकि जन्मोत्सव के दिन आज यहाँ पर लाखों की संख्या में जो भक्त हैं वो पहुँचते हैं, दूर दराज से पहुँचते हैं। कानपुर शहर के अलावा आसपास के जो ज़िले हैं वहाँ से भी लोग प्रभु श्री कृष्ण के यहाँ पे दर्शन करने आते हैं, उनके जन्मोत्सव में शामिल होते हैं। अंदर भी तमाम तरीके की तैयारियां चल रही हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जा रहे हैं, तमाम जन्मोत्सव से पहले की जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं। अंदर की हम खास बात आपको ये भी बता दें कि कानपुर के इस्कॉन मंदिर में श्री कृष्ण के लिए 1101 प्रकार के व्यंजनों की व्यवस्था है, जिससे रात में प्रभु श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के दौरान वहां पर भोग लगाया जाएगा। 1101 प्रकार के व्यंजन वहां पर बनाए जा रहे हैं, रसोइये वहां पर तैयार कर रहे हैं।
जैसा आज जन्माष्टमी है तो जन्माष्टमी का उपलक्ष्य में बहुत सारी तैयारी किया गया है। इसमें खास करके भगवान का जो भोग है वो 1100, लगभग 1100 आइटम का है। उसमें नमकीन है, उसमें मिठाई है अलग अलग, उसके बाद अलग अलग जो केक टाइप का आइटम होता है, बेकरी वो भी है, प्लस जो सब्जी टाइप का होता है वो भी है। ऐसा 1100 आइटम है।
1100 आइटम है। अच्छा, भगवान ने जो कपड़े पहन रखे हैं उस कपड़े की खासियत क्या है?
भगवान जो कपड़े पहने खासियत ये है, इसमें अमेरिकन डायमंड लगा है उस वस्त्र में, और बहुत सारी वस्तुएं हैं जो बहुत कीमती है। इसका कीमत लगभग 4.5 लाख 5 लाख रुपया का है, ओनली वस्त्र का है। और जो भगवान का जो अलग जो फूल का जो डेकोरेशन है, जो भगवान जो माला पहने हैं, तो भगवान का जो पुती है, इसका भी अच्छा 4-5 लाख रुपया का है।
अच्छा, फूल जो लगाए गए हैं उनके श्रृंगार में, तो उस फूलों की क्या खासियत है? फूल कहाँ से आए हैं?
जैसे फूल का खासियत है, अलग अलग जगह से आया, जैसा बेंगलोर है, पुणे है, कोलकाता है, दिल्ली है, प्लस थाईलैंड का भी फूल है इसमें लगे। ये भी लगभग 5-6 लाख रुपया का टोटल डेकोरेशन का ही है।
तो कितना उत्साह रहता है आज जन्मोत्सव के दिन यहाँ मंदिर में?
यहाँ पर तो बहुत उत्साह रहता है, क्योंकि आज भगवान का जन्मदिन है तो सब भक्त लोग का बहुत उत्साह रहता है। तो आप लोग देख सकते हैं इस उत्सव में भाग लेने के लाखों संख्या में लोग मंदिर में आते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, पूजा पाठ करते हैं, और इससे और लोग उत्साही होता है।
और विशेष तरीके की चीज़ें बनाई जा रही हैं, फिर वो चाहे खाने से संबंधित हो, मिठाइयों से संबंधित हो, ऐसी तमाम चीज़ें अंदर बन रही हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो चांदी के बर्तन में प्रभु को भोग लगाया जाएगा। रात 12 बजे ये भोग लगेगा और तभी ये जन्मोत्सव मनाया जाएगा। प्रभु के लिए खास तरीके के जो परिधान हैं, जो वस्त्र हैं, वो मंगाए गए हैं। लाखों रुपए कीमत के वो वस्त्र बताए जा रहे हैं, क्योंकि वो अमेरिकन डायमंड से जड़े हुए वस्त्र प्रभु पहनेंगे। इसके साथ ही जो ज्वेलरी है प्रभु की, वो भी लाखों रुपए की है। इसके साथ जो श्रृंगार की व्यवस्था है, वो श्रृंगार की व्यवस्था कई देशों से अलग अलग जो फूल मंगाए गए हैं, उन फूलों के माध्यम से श्रृंगार की व्यवस्था है। फिर वो चाहे बेंगलोर की बात करें, कैलकाटा की बात करें या फिर लंदन की बात करें, तमाम अलग अलग जगह से, थाईलैंड तक के, यहाँ तक कि थाईलैंड तक के फूल भी यहाँ पर मंगाए गए हैं, जो प्रभु के श्रृंगार के दौरान यहाँ पर प्रयोग किए जाएंगे। भक्त लगातार पहुँच रहे हैं। संख्या आप देख सकते हैं किस तरीके से अभी से ही रात में जो आयोजन होना है, जो जन्मोत्सव मनाया जाना है, उसके लिए अभी से लोग पहुँच रहे हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में यहाँ पर भीड़ पहुँच जाती है, हो जाती है। उसको नज़र में रखते हुए लोग पहले से ही पहुँच रहे हैं, क्योंकि झांकियाँ भी अंदर तमाम तरीके की लगा दी गई हैं। और एक अनोखे प्रकार की यहाँ पर जो जन्मोत्सव की तैयारियां हैं वो होती है, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग झांकियों के स्टॉल लगाए गए हैं, जिसे लोग भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप से लेकर उनके किशोर अवस्था तक की जो लीलाएं हैं उन्हें देख सकते हैं। उनका यहाँ पर आयोजन किया गया है, वो प्रदर्शित की जा रही हैं। जो प्रभु श्री कृष्ण से जुड़े हुए जो गीत संगीत हैं उनका आयोजन किया जा रहा है। अंदर भक्त उन गीतों पर झूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही आज जन्मोत्सव बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाएगा और पूरी दुनिया इसे मना रही है। अब देखना यह है कि 5 लाख रुपए की वस्त्र जो प्रभु श्री कृष्ण पहनेंगे, लाखों रुपए के फूलों से जो श्रृंगार होगा और 1,101 प्रकार के जो व्यंजन प्रभु के भोग के लिए यहाँ पर बनाए गए हैं, उनसे प्रभु के इस जन्मोत्सव को मनाया जाएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।